Hello friends, welcome back to my channel Rajni AV Vlog. और कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे।
और सुबह उठ के मैंने झाड़ू पोछा बर्तन किया और उसके बाद में फटाफट मैंने चादर चेंज किया। आज व्रत का पहला दिन है नवरात्रि का, तो मैंने फटाफट से चादर चेंज किया और उसके बाद हम नहाने चले गए। तो अब हम नहा के आ चुके हैं। ये देखिए आज मैंने साड़ी पहना है और मैं भी आज व्रत हूँ। और ये वाली साड़ी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं इसको जब पहन लेती हूँ तो मतलब एक नेचुरली लुक आता है और अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। मुझे ये साड़ी बहुत पसंद है। और ये हम बाहर से फूल तोड़ के ले आए हैं और अब जा रहे हैं पूजा करने, क्योंकि इसमें सदाबहार और गुड़हल का फूल है। और पूजा को मैंने कल ही साफ़ किया था, ये देखिए। और अब हम पूजा करेंगे। और पूजा करके हम सीधे किचन में आ गए और चाय बनाया हमने। और हमने सब्जी काट के आलू का ऐसे छिलका वाला छौंक दिया है। ये सब्जी बहुत अच्छी लगती है इस टाइम पे। तो छोटे छोटे आलू थे तो हमने कट करके और छौंक दिया है। तो सब्जी हमारी पक चुकी है लगभग। तो हम इसको वापस खोल के चेक कर लेते हैं। और एक दो बार हमने इसको बीच में चला भी दिया है क्योंकि जले ना और अच्छा सा खुशबू आने लगे, इसमें भून जाए अच्छे से। ये देखिए तो सब्ज़ी हमारी बन के तैयार हो गई है। ये देखिए बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है, बहुत ही टेस्टी लगता है ये आलू। और ये बहुत ही सिंपल तरीके से बनाना होता है इसको, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो दाल चावल सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है, ये देखिए।
और अब हम बनाएंगे रोटी। तो ये देखिए सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई। तो हमने गैस बंद कर दिया और इसको हमने नीचे उतार के गैस से रख दिया है। और बनाया है अरहर की दाल, तो इसमें भी हमने तड़का लगा दिया है। ये देखिए, तो हम इसको ढक के रख देंगे। और चावल बनाया है, तो अब हम रोटी सेकेंगे। तो आटा मैंने गूँथ के रख लिया है और रोटी बेल के हमने तवा पे डाल दिया। तो इसको हम पलट देंगे और दूसरी साइड हम इसको सेक लेंगे। और उसके बाद में हम उतार के तवा रोटी को फुला लेंगे। और गरम-गरम जब रोटी इस तरीके से और सब्जी खाने को मिलता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है। गरम-गरम रोटी अच्छी भी लगती है, ठंडी हो जाती है तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है खाने में। तो हमने सारी रोटियां बना ली है। तो हमारा लंच बन के तैयार हो गया है। तो हमने यहाँ लंच की प्लेट अपनी लगा लिया है, ये देखिए। तो लंच में है आलू की छिलके वाली आलू की सब्ज़ी, रोटी और दाल चावल, प्याज और भरवा वाला मिर्चा अचार का। तो हमने लंच कर लिया। उसके बाद में हम यहाँ लाल मिर्ची और जीरा, तो इन सबको हमने धो के थाली में रख लिया है। अलग अलग करके इसको धूप में रखेंगे सूखने के लिए। और यहाँ मैंने धनिया को भी धो के थाली में रख लिया है, तो इसको भी हम सुखाएंगे। और ये मूंगफली के दाने, ये देखिए, तो मैंने इसको भी धो के और थाली में फैला दिया है, ये देखिए। और अब इसको भी हम धूप में रख देंगे सूखने के लिए। और यहाँ मैंने थोड़ा सा अपने लिए आलू फ्राई किया है, ये देखिए, जीरा और मिर्ची डाल के। और ये आलू बहुत ही अच्छा लगता है, वो अच्छे से क्रिस्पी से ऊपर से फ्राई हो जाता है, तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो हमने इसमें नमक भी डाल दिया है और अब इसको हम अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो ये देखिए, तो अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और हम नाश्ता कर लेंगे। तो हमने नाश्ता कर लिया है और उसके बाद में ये देखिए ढेर सारा बर्तन निकला हुआ है, तो बर्तन साफ़ करेंगे। और कपड़े भी बहुत ज़्यादा हैं और व्रत है, लेकिन फिर भी काम बहुत ज़्यादा है। तो ये देखिए मैंने बर्तन धोए और उसके बाद में फिर मैंने वहीं पे कपड़े धोए। व्रत भी है और नवरात्र का पहला दिन है, तो काम भी बहुत ज़्यादा है। तो ये देखिए मैंने कपड़े भी धो लिया है और अब चलेंगे छत पे, तो कपड़े डाल देते हैं। हम जा रहे हैं छत पे कपड़े डालने के लिए। और ये मैंने धनिया और मिर्चा जीरा ये सारी चीज़ें मैंने धूप में रख दिया था सूखने के लिए। तो ये देखिए हम इसको चला देंगे थोड़ा सा कि अच्छे से सूख जाए। ये देखिए, और अब हम जा रहे हैं छत पे, तो हम कपड़े डाल देंगे। और छत पे भी थोड़े से कपड़े पड़े हुए हैं पहले से, ये देखिए। और यहाँ तो बहुत सारी गंदगी है क्योंकि रात में बारिश भी हुई है। और यहाँ सरसों का जो छिलका वगैरह होता है वो सब यहीं पे पड़ा हुआ है। ये देखिए थोड़ी सी वैसे भी रखी है, पल्ली पड़ी हुई है। तो यहाँ पे हम जो सूखे हुए कपड़े हैं वो उतार लेंगे और उसके बाद में गीले कपड़े डालेंगे। मैंने सारे कपड़े उतार लिए हैं और इसको हम अलग रख देंगे और उसके बाद में हम गीले कपड़े डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने सारे गीले कपड़े डाल दिया है सूखने के लिए। और उसके बाद अब हम चलेंगे नीचे। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए। Subscribe करना बिल्कुल फ्री है, इसके कोई भी पैसे नहीं लगते हैं। और अब हम आ गए हैं किचन में। तो जीरा, धनिया, मिर्चा ये सारी चीज़ें सूख गई थी, तो अब हम इसको भून के पीस लेंगे। और बिट्टू हमारी सो गई हैं, अगर उठ जाएंगे तो वो कोई भी काम करने नहीं देंगी। तो जब तक सो रही हैं तब तक हम फटाफट से मसाले को भून के पीस के रख देंगे। तो यहाँ मैंने गैस पे कढ़ाई रख दिया है, कढ़ाई गर्म हो गई तो हम इसमें डाल देंगे जीरा। और जीरा को हम अच्छे से सुनहरा होने तक भून लेंगे। जब तक इसमें से अच्छे से खुशबू नहीं आती है तब तक भूनते रहेंगे। तो ये देखिए जीरा चटक रहा है और भुन गया अच्छे से, तो हम इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। और हम एक साथ नहीं भून रहे, अलग-अलग करके भूनेंगे। इससे क्या होगा, मसाले हमारे जलेंगे नहीं। और अब हम इसमें डालेंगे धनिया। तो धनिया को भी हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे और इसमें भी अच्छे से खुशबू आने तक हम भून लेंगे इसको भी। और प्लीज़ मेरे ब्लॉग को पूरा देखिए और अगर अच्छा लगे तो ब्लॉग को Like कर दीजिए और चैनल को Subscribe कर दीजिए। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा ब्लॉग कैसा लगता है। तो मैंने धनिया भून के निकाल लिया है और अब हम इसी में डालेंगे मिर्ची। तो मिर्ची का जो डंठल है वो मैंने तोड़ के रख लिया है। तो हम एक साथ जितना मिर्ची है वो डाल देंगे और इसको भी हम कंटिन्यू चलाते हुए भून लेंगे। और ये देखिए सारे मसाले को हमने भून लिया है और अब इसको हम ठंडा होने देंगे। तो बिट्टू हमारी सो रही है, लाइट भी चली गई है, तो तब तक हम आलता लगा लेंगे। मुझे बहुत अच्छा लगता है आलता लगाना, तो मैं अपने पैरों में लगा लूँगी। और जब मैं साड़ी पहनती हूँ तो मुझे बहुत मन करता है आलता लगाने का और मुझे बहुत अच्छा लगता है साड़ी पे हाथ भरी चूड़ी हो और पैरों में आलता हो और हमेशा मतलब रेडी रहें अच्छे से, बहुत अच्छा लगता है।
तो मैं यहाँ Alta लगा रही हूँ। आप लोग को कैसा लगता है Alta लगाना तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं व्रत भी हूँ तो मेरा और भी बहुत मन कर रहा था कि मैं लगाऊँ, तो मैंने बाकी का काम छोड़ के मैंने पहले Alta लगा लिया। मैं बोली मैं पहले तैयार हो जाती हूँ, उसके बाद में अब बाकी का काम होगा। और मेरा मन करता है मतलब पैरों से Alta छूटे ही ना, हमेशा लगा रहे। और मैं अक्सर लगाया करती हूँ Alta, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और कभी-कभी नहीं लग पाता है, मन भी करता है कि हाँ आज लगा लेते हैं, आज लगा लेते हैं, लेकिन रह जाता है, नहीं लगा पाते हैं। और मैंने सुबह बाल धो के नहाया था तो मैंने ऐसे ही जोड़ा बना लिया फटाफट से काम निपटाने के लिए, क्योंकि देर भी हो रही थी और काम भी करने थे। तो मैं अगर तैयार होने बैठ जाती तब तो सारे लोग ऐसे ही चले जाते। और बहुत ही सिंपल सी डिज़ाइन है, उसमें कोई भी डिज़ाइन ख़ास नहीं है। बहुत ही सिंपल सी डिज़ाइन बनाती हूँ Alta का। और यही डिज़ाइन Alta का मैं हमेशा लगाती हूँ, जब भी लगाती हूँ तो मैं बस ऐसे ही लगाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और Alta लगाने से पैर बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं, ये आप खुद ही देख लीजिए। पैर एकदम सज संवर जाते हैं, बोलते हैं ना, बहुत ही खूबसूरत लगने लगते हैं। और उसके बाद मैंने ये वाली चूड़ियाँ पहनी, रेड कलर की नहीं थी तो मैंने यही वाली पहन ली। ये देखिए कंगन और चूड़ी मैंने पूरा सेट लगा के पहन लिया, मुझे बहुत अच्छा लग रहा। मेरा बड़ा मन कर रहा था कि मैंने साड़ी पहना है तो आज मैं पूरा मेकअप करूं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और उसके बाद में मैंने सारे मसाले पीस के रख लिया है। और अब हम व्रत वाली नमकीन भी भून लेंगे। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल के रखा है, ऑयल गर्म हो गया तो हमने इसमें मूंगफली के दाने डाल दिया है। और अब इसको हम चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर चटकने तक अच्छे से भून लेंगे। और ध्यान रखना है मूंगफली अगर जल जाएगी तो भी अच्छी नहीं लगेगी और कच्ची रह जाएगी तब भी नहीं अच्छी लगेगी। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे और इसको हम अच्छे से चटकने देंगे और चलाते रहना है ताकि जले ना। और ये देखिए मूंगफली हमारी अच्छे से भुन गई है, ये देखिए। तो अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे अलग। और मूंगफली को मैंने निकाल लिया तो वापस इसी कढ़ाई में हमने थोड़ा सा ऑयल और डाला है। उसके बाद हम साबूदाना बड़ा वाला भून लेंगे। तो ये देखिए हमने डाल दिया और साबूदाना चटक रहा है। तो इसको हम हाई फ्लेम पे भूनेंगे कि ये अच्छे से चटक जाए। और अगर ऑयल थोड़ा सा भी ठंडा होगा तो ये अच्छे से नहीं फूटेंगे। और साबूदाने भी हमारे अच्छे से भुन गए हैं तो इसको हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे। और इसमें हम डाल दिए हैं मखाना, ये देखिए। तो मखाने को भी हम चलाते हुए भून लेंगे कि अच्छे से कुरकुरे हो जाए। और ये नमकीन बहुत अच्छी लगती है खाने में।
व्रत के लिए बहुत बढ़िया रहता है। आप इसको भून के डब्बे में रख लीजिए, जब आपका मन करे तब आप इसको निकाल के खा लीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने मखाना भून लिया है और मूंगफली और साबूदाने मैंने सारी चीज़ों को भून के और एक ही में मिला दिया। तो हमने इसमें डाला है मसाला। मसाले में हमने डाला है आधा चम्मच जीरा, 1 चम्मच धनिया पाउडर और हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। जो मैंने मसाले ड्राई रोस्ट करके रखे हैं वही सारे मसाले डालेंगे। और हम इसमें डालेंगे 1.5 छोटी चम्मच नमक, व्रत में खाने वाला नमक डाला है। और अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी नमकीन बनके तैयार हो गई है। तो हम इसको थोड़ी देर ठंडा होने के लिए ऐसे ही रख देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसको एक डब्बे में भर के रख देंगे। और मेरे बच्चे को ये नमकीन बहुत ज़्यादा पसंद है, ख़ास तौर से उसको ये मखाना बहुत अच्छा लगता है भुना हुआ। और हम सबको ये नमकीन बहुत पसंद है, बहुत अच्छी लगती है। और उसके बाद में हमने यहाँ खाना बनाना शुरू कर दिया है डिनर। तो डिनर में हमने बनाया है दाल चावल और कद्दू की सब्जी। और जितनी जल्दी बन जाएगा उतनी जल्दी सारे काम निपट जाएंगे। और अब हम बनाएंगे व्रत वाला खाना। तो हमने इसमें डाला है ऑयल। ऑयल गर्म हो गया है तो हम इसमें डाल देंगे जीरा। जीरा चटक रहा है तो हमने इसमें आलू डाल देंगे। आलू को हमने बॉयल करके और मैश कर लिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए टमाटर। तो टमाटर हमने बड़े साइज़ के 2 लिया है और कट करके पहले से हमने रख लिया था। और ये देखिए टमाटर अच्छे से गल गए हैं थोड़े से। तो अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो हमने इसमें डाला आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी चम्मच हमने नमक डाला है इसमें। आप अपने हिसाब से नमक डाल सकते हैं जितना आप खाते हो। और 1 चम्मच हमने डाला है धनिया और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए सारे मसाले हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और सब्जियों को हमने अच्छे से भून लिया है। और अब हम इसमें पानी डाल दिए हैं। तो पानी हमने आधा गिलास डाला है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। और अब इसको हम ढक के पकाएंगे 5-10 मिनट। तो ये देखिए सब्ज़ी हमारी बन के तैयार हो गई है। तो गैस को बंद कर देंगे और इसको हम उतार लेंगे नीचे ठंडा होने के लिए। और अब हम बनाएंगे कुट्टू का आटे की पूड़ी। तो यहाँ मैंने देखिए लिया है कुट्टू का आटा और इसको हम छान लेंगे अच्छे से। तो पैकेट को कट करके और हम छन्नी में डाल लेंगे। और हमारे यहाँ कुट्टू का आटे की पूड़ी बनती है और साबूदाने की पूड़ी अच्छी नहीं लगती है, नहीं पसंद है, इसलिए नहीं बनता है जल्दी। कहीं 9 दिन में एक दिन बन जाएगा, वैसे अच्छा नहीं लगता है।
और मुझे तो पसंद है बहुत ज़्यादा, बट हस्बैंड को नहीं अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमने छाना है तो ये निकल आया है थोड़ा सा, उसका जो छिलका होता है। और अब इसको हटा देंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। और ये देखिए आटे को हमने अच्छे से गूँथ लिया है, तो इसको हम रख देंगे। और अब इसकी छोटी छोटी सी पूड़ी के शेप का लोई लेके हम पूड़ी बना लेंगे। तो पूड़ी हम दोनों हाथ से बनाएंगे और एक हाथ से मैंने फ़ोन पकड़ रखा है तो इसलिए हम नहीं दिखा सकते हैं। तो इतना सा छोटा सा लोई लेके और हम पूड़ी बनाएंगे। और हमने कढ़ाई में ऑयल डाल के रख दिया है गर्म होने के लिए। तो ऑयल गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम पूड़ी बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से पूड़ी के शेप का मैंने हाथ से बना लिया है पूड़ियाँ। और ऑयल गर्म हो गया तो हम इसमें डाल देंगे और हम इसको सुनहरा होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ये देखिए तेल हमारा बहुत ही कम गर्म हुआ था तो पूड़ी फूल गई है, तो हमने इसको पलट दिया है। और इसी तरीके से हम दूसरी डाल देंगे और सारी पूड़ी हम बना के तैयार कर लेंगे। और अगर आप लोग हमारा वीडियो देखते हैं, हमारा ब्लॉग देखते हैं तो प्लीज़ Like ज़रूर कर दिया करिए। और आप लोग का एक Like मुझे बहुत बड़ी खुशी देती है, बहुत अच्छा लगता है। और मुझे आप लोग की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ मेरा सपोर्ट कीजिए और ब्लॉग को पूरा देखिए और मेरा सपोर्ट कीजिए। और अगर मेरा ब्लॉग आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये मेरी रेसिपी आप लोग को अच्छी लगती है या आप लोग को कोई भी रेसिपी चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मुझे अच्छा लगता है। और ये है दही। और अब हम इसमें डालेंगे मसाले, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा धनिया और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस तरीके से आप मसाले वाली जो दही है आप वैसे भी खाने के साथ या व्रत में खाएंगे बहुत अच्छी लगती है, तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है। तो ये था मेरी फलाहारी थाली बनके तैयार हो गई है। और फलाहारी थाली में है आलू टमाटर की सब्जी, कुट्टू कांटे की पूड़ी, मसाले वाली दही और सूखी सब्जी मैंने थोड़ा सा अलग कर लिया था। तो ये थी आज की फलाहारी थाली। और आपको कैसी लगी मेरी ये थाली कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये था मेरा आज का फुल डे ब्लॉग। तो कैसा लगा आप लोग को मेरा ब्लॉग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।